चलिए सभी को जय हिंद, सभी को जय हिंद, गुड इवनिंग, राम राम, सभी को जय हिंद। चलिए सभी लोग लाइव आए जाइए जल्दी से और क्लियर कर दीजिए, आवाज़ आ रही है आप सभी को, हमारी आवाज़ मिल पा रही है? आवाज़ मिल पा रही है तो एक बार सभी लोग कमेंट कर दीजिए, जय हिंद भी लिख दीजिए। और इसके बाद हम लोग क्लास को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन दिया गया है, परिश्रम का विलोम शब्द इनमें से क्या है? चलिए वन को ऑप्शन देना है। परिश्रम का क्या होता है? तो भाई परिश्रम का होता है क्या? आप कहेंगे परिश्रम का होता है विश्राम, तो ऑप्शन बनेगा यहाँ पर आपका डी नंबर जिसका भी आ रहा है बिल्कुल राइट हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन दिया गया है, अनुरक्त शब्द का विलोम क्या है? अनुरक्त का विलोम क्या है? देखिए आप लोग क्लास में जुड़ गए हैं लेकिन वीडियो में लाइक की संख्या नहीं है, है ना। यहाँ पर आप लोगों ने लाइक नहीं किया है, जो कि अच्छी बात नहीं होती है। डेली क्लास ले रहे हैं, पेपर भी आपका पास में आ गए हैं और उम्मीद के साथ आप लोग जरूर जाएंगे कि नहीं हाँ कुछ कुछ मिलेगा। और पढ़ भी रहे हैं तो आप ये उम्मीद के साथ पढ़ रहे हैं कि हाँ जो पढ़ रहे हैं वो हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो वही आप लोग मेहनत कर रहे हैं तो हम भी आप लोगों के लिए मेहनत कर रहे हैं। और हमें मोटिवेट करने के लिए आप लोग लाइक शेयर तो जरूर करिएगा। जितने लोग यहाँ पर जुड़ जाते हैं लाइक भी करें करें, दोस्तों को भी शेयर कर दिया करें ताकि हमें भी एनर्जी मिलती रहे क्लास से, ठीक है ना। तो सब लोग एक बार लाइक कर दीजिएगा। चलिए यहाँ पर देखो क्वेश्चन दिया गया है, क्या कह रहे हैं? अनुरक्त शब्द का विलोम पूछा गया है। और अनुरक्त का क्या होता है? अनुरक्त मतलब होता है किसी के प्रति जैसे प्रेम होता है, तो इसका विलोम हो जाएगा विरक्त। यहाँ पर आंसर आपका बनेगा डी नंबर, इसका राइट हो जाएगा, ठीक है ना। अगर यहाँ पर अनुरक्ति हो जाता, क्या अनुरक्ति हो जाता तो आप लोग विरक्ति कह देते, क्या बोल देते? विरक्ति कह देते। तो इस कारण से ऑप्शन कौन सा हो गया आपका बी नंबर। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है, अर्जन का विलोम क्या होता है? चलिए बताइएगा अर्जन का विलोम क्या हो जाएगा? तो अर्जन मतलब जैसे कोई चीज कमाई करते हैं तो यहाँ पर हो जाएगा बयान, तो ऑप्शन बनेगा आपका बी नंबर ए राइट हो जाएगा। अगर यहाँ पर अर्जित हो जाता तो अर्जित का विलोम क्या हो जाता? अनार्जित हो जाता, ठीक है ना। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है, कथित शब्द का विलोम क्या है? कथित का विलोम इनमें से क्या हो जाएगा? कथित मतलब जो कहा गया है इसका मतलब विलोम हो जाएगा अकथित, ऑप्शन बनेगा यहाँ पर आपका सी नंबर ए राइट हो जाएगा, अकथित हो जाएगा। अगला है, प्रच्छन्न शब्द का विलोम इनमें से क्या है? प्रच्छन्न का विलोम क्या होता है? देखिए प्रच्छन्न मतलब होता है यहाँ पर छिपा हुआ, प्रच्छन्न मतलब होता है छिपा हुआ, तो इसका विलोम क्या हो जाएगा? यहाँ पर जो छिपा हुआ ना हो अर्थात जो प्रत्यक्ष हो, तो यहाँ पर ऑप्शन बनेगा आपका ए नंबर, इसका राइट हो जाएगा। अच्छा क्वेश्चन है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। और अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन शब्द प्रभावी का प्रभावी का विलोम नहीं है? देखिए प्रभावी का विलोम क्या होता है? अप्रभावी होता है, निष्प्रभावी होता है, प्रभाव शून्य होता है। लेकिन अगर बात करते हैं अप्रयुक्त, तो अप्रयुक्त इसका उचित आंसर आपका नहीं होगा, ऑप्शन आपका सी बन जाएगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है, पाश्चात्य शब्द का विलोम इनमें से क्या है? चलिए यहाँ पर पाश्चात्य का विलोम क्या होता है? तो पाश्चात्य का हो जाता है पौरसत्य। क्या होता है? पौरसत्य। ये एवं पूर्वी दोनों भी हो सकता है। तो यहाँ पर जो आपका आंसर है सेवन नंबर में ऑप्शन हो जाएगा सी नंबर है, पौरसत्य हो जाएगा। या इसी की जगह पूर्वी होता तो भी आप लोग आंसर सही कर सकते थे। यहाँ पर आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, यहाँ पर आपसे कह रहा है क्या, कौन सा है भैया? चलिए अगला क्वेश्चन दिया गया है, इनमें से अनुग्रह का विलोम इनमें से कौन सा है? यहाँ पर देखिए आपका आंसर इनमें से क्या हो जाएगा, अनुग्रह का जो विलोम इनमें से बनेगा क्वेश्चन नंबर आठ में, तो आठ का ऑप्शन क्या हो जाएगा? देखिए आठ का हो जाएगा अनुग्रह का विग्रह, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, इनमें से अश्लील शब्द का विलोम क्या है? चलिए बताइएगा अश्लील का विलोम इनमें से क्या हो जाएगा, नाइन को ऑप्शन देना है, तो अश्लील का क्या हो जाएगा, यहाँ पर सलील हो जाएगा। यहाँ पर देखिए ऑप्शन आपका ए बनना हो जाएगा, यहाँ पर सलील हो जाएगा, ठीक है ना। वहीं पर अगर पूछे कि सुशील का विलोम क्या होता है, तो सुशील का विलोम होता है दुशील। क्या होता है? दुशील होता है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है, आवेशित शब्द का विलोम इनमें से कौन सा है? आवेशित का विलोम क्या हो जाएगा, तो आवेशित का हो जाएगा अनावेशित। क्या हो जाएगा? अनावेशित हो जाएगा। पहला ही आपका ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। वहीं पर आपका अनावृष्टि है ना, अनावृष्टि का होता है अतिवृष्टि, याद रखिए अनावृष्टि का होता है अतिवृष्टि होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, वह थोड़ा बीमार, इस वाक्य में थोड़ा में जो दिया गया है विशेषण आपसे पूछा गया है कि थोड़ा में विशेषण क्या है, तो थोड़ा ज्यादा ये शब्द क्या होते हैं, परिमाण को दर्शाते हैं। तो ऑप्शन देखिए आप लोगों ने बिल्कुल सही पहचान किया है, आपका आंसर ये नंबर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, मीरा ने आधा लीटर दूध पी लिया है। दोस्तों आधा लीटर दिया गया है, है ना, और लीटर की बात किया है तो भी आप कहेंगे यहाँ पर परिमाण होगा, ऑप्शन सी बनेगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, कोई बच्चा नहीं खेलेगा। यहाँ पर रेखांकित शब्द जो दिया है कोई, और कोई शब्द क्या होता है, तो यहाँ पर देखो सार्वनामिक होता है, अर्थात यहाँ पर आंसर आपका बनेगा कौन सा, सी नंबर है राइट हो जाएगा। मतलब सर्वनाम शब्द विशेषण का कार्य करने लगे तो उसे हम लोग सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। यहाँ पर अगला क्वेश्चन दिया गया है, कॉफी में कौन सा विशेषण है? ये कॉफी पीने वाली कॉफी नहीं है, कॉफी कम ज्यादा वाली है। तो जब कम ज्यादा है तो हमको नहीं मालूम है कितना है, तो ये अनिश्चित हो जाएगा, वो भी कैसा परिमाण, तो यहाँ पर हो जाएगा बी नंबर अनिश्चित परिमाण बनेगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है, जय हिंद भाई जय हिंद। यहाँ पर दिया है प्राचीन शब्द का विशेषण में प्रकार क्या आता है। देखिए प्राचीन शब्द विशेषण के किस प्रकार में आएगा, तो प्राचीन जो आपका होता है क्या हो जाएगा, यहाँ पर ऑप्शन डी ये गुणवाचक में आएगा, है ना। यहाँ पर ये गुणवाचक विशेषण में होगा, अर्थात जब विशेषण द्वारा किसी संज्ञा स्वरूप के आकार, गुण, दोष, रंग और स्वभाव को दर्शाते हैं वहां पर गुणवाचक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, अभ्यास का विशेषण क्या होता है? अभ्यास का विशेषण क्या होता है? अभ्यासी। क्या होता है? अभ्यासी। कौन सा ऑप्शन आपका बनेगा, यहाँ पर बी नंबर राइट हो जाएगा। आगे बताइएगा, क्वेश्चन दिया गया है, भौम का विशेष पूछ लिया गया है। अब देखो विशेष पूछ लिया गया, इसका मतलब सिंपल सी चीज आपको ढूंढना है जो आप हमेशा बोलते रहते हैं। यहाँ पर भूमि आप पढ़ते हैं तो दोस्तों यहाँ पर भौम का विशेष हो जाएगा भूमि, अर्थात भूमि का विशेषण भौम होता है, ऑप्शन सी आपका राइट हो जाएगा। यहाँ पर देखिए कोई कोई यहाँ पर भौमिक कह रहे हैं, भौमिक नहीं होगा, भूमि हो जाएगा। सिंपल शब्द ढूंढा जाता है।
अगला है, यह दृश्य बहुत सुंदर है, में बहुत कौन सा विशेषण है? अब बहुत शब्द आपसे दिया गया है तो आप क्या कहेंगे, यहाँ पर यह दृश्य बहुत सुंदर है तो सुंदर की विशेषता बता रहा है। और जब यहाँ पर विशेषण की कोई विशेषता बताने लगे तो आप कहेंगे ये प्राविशेषण है, ऑप्शन बनेगा यहाँ पर डी नंबर हो जाएगा। ठीक है ना, क्लियर है ना। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है, गुरु का उत्तमावस्था क्या हो जाएगा? गुरु का उत्तमावस्था है ना, थर्ड वाला, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा गुरुत्तम। क्या हो जाएगा? गुरुत्तम बनेगा, ऑप्शन आपका ये नंबर है राइट हो जाएगा। क्लियर है ना, गुरुत्तम बनेगा। और इसके बाद अगले क्वेश्चन को लाते हैं, महान का उत्तरावस्था क्या हो जाएगा? अब ये उत्तरावस्था मतलब सेकंड वाली की बात कर रहा है, अर्थात यहाँ पर मध्य में जो होगा यहाँ पर महत्तर बन जाएगा। क्या बन जाएगा? सी नंबर है महत्तर, ऑप्शन सी बन जाएगा। यहाँ पर आप अगर यही पूछ लेता महान का तो महानतम हो जाता, ये आपका मैक्सिमम हो जाता तहत यहाँ पर उत्तमावस्था हो जाती। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है, निम्न प्रश्नों में विकल्प दिए गए हैं, तत्सम शब्द का चयन करना है। बहुत ही आसान शब्द होते हैं तत्सम को पहचानना। यहाँ पर दांत खाद खुजली तो होगा नहीं, यहाँ पर देखिए जामाता जो ऑप्शन बी दिया गया है वो आपका राइट हो जाएगा, क्योंकि दिवाली नहीं होता है, दीपावली होता है। दीपावली जो होता है वो शुद्ध होता है, वही तत्सम होता है। तो ऑप्शन जिसका आ रहा है बी नंबर राइट हो जाएगा। अगला दोस्तों यहाँ पर हमने बताया है कि जहां कभी ये आपका छा मिल जाए तो समझ लीजिएगा आंख मूंद कर आंसर लगा दीजिएगा, आपका आंसर यही हो जाएगा। बी नंबर आपका हो जाएगा क्षेत्र, और छा का परिवर्तन हो जाता है खा, तो इसका मतलब ये खेत का क्या हो जाएगा भाई, ये आपका तत्सम है, ऑप्शन बनेगा आपका बी नंबर। अगला क्वेश्चन देखो दिया गया है तेईस नंबर में, मोर माथा वायु और दूध। हमने आपको बताया था वह शब्द भी आपको देखने को मिलेगा, जो कि मैक्सिमम आपको मिलता है वह जो आपके तत्सम है, तो यहाँ पर आंसर आपका सी हो जाएगा, वायु हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, यहाँ पर दिया है पुरातन, है ना, फिर दिया गया है पूरा, पोती और आपका पोथी। देखिए चौबीस नंबर में बिल्कुल पता चल रहा है यहाँ पर जो पुरातन शब्द आपका है कहीं ना कहीं ऐसा शब्द आपका है जो ऑप्शन यहाँ पर बनेगा सी नंबर इसका राइट हो जाएगा। ठीक है ना। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है ऊपरी, परनाला, पपड़ी और पत्थर। देखिए पच्चीस नंबर में यहाँ पर ऊपर शब्द दिया गया है ना, ऊपर ही, ऊपर जो दिया गया है दोस्तों ये पर का तत्सम होता है। किसका? पर का तत्सम होता है, तो ऑप्शन जिसका आ रहा है नंबर है राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है निम्न शब्दों में से प्रश्नों में से विकल्प में तद्भव शब्द आपको बताना है। अब यहाँ पर देखिए तद्भव शब्द जो थोड़े बिगड़े वगैरह होते हैं, है ना, यहाँ पर देखिए जैसे दिया गया है आसरा, क्योंकि ये वाला शब्द आपको अधिकतर मिलेगा तत्सम में मिलेगा, ठीक है ना, तो ऑप्शन आपका सही बनेगा। अगला क्वेश्चन सत्ताईस में दिया है आज, उच्च, मनुष्य और उद्गत दिया गया है। देखिए आज जो दिया गया है ये क्या हो जाएगा, तद्भव हो जाएगा, और आज का होता है अध्य, क्या होता है, अध्य होता है जो तत्सम बनता है। अगला क्वेश्चन दिया गया है यहाँ पर देखिए अट्ठाईस नंबर, अट्ठाईस नंबर में कह रहा है उघाड़ना। ये उघाड़ना कोई शब्द आपका है क्या भाई? नहीं है ना। यहाँ पर उघाड़ना मतलब ये आपका तद्भव है, इसका तत्सम होता है उद्घाटन, क्या होता है, उद्घाटन होता है, तो ये आपका तद्भव है। अगला है इच्छु, है ना, ईंट, इयत और आदित्यवार। देख सकते हैं आपका आंसर अट्ठाईस नंबर में कौन सा बनेगा, यहाँ पर आपका उनतीस नंबर में, आप करिए उनतीस नंबर में, तो यहाँ पर इच्छु दिया है, बिल्कुल सही है। यहाँ पर ईंट दिया है ईंट, और ईंट का होता है ईस्ट। कुछ लोग ऑप्शन नहीं देख रहे हैं, ऐसे ही झोंक रहे हैं।
ईंट दिया है और ईंट का होता है ईस्ट होता है ना, ईस्ट होता है ना, ईष्टिका जिसे बोल देंगे, यहाँ पर इष्टिका हो जाता है इसका तत्सम, तो इसका ऑप्शन आपका बनेगा बी नंबर। अगला दिया गया है यहाँ पर देखिए तीस नंबर में आत्मा, आरसी, अद्य और आपका अर्ची। दोस्तों यहाँ पर देखिए आत्मा अद्य भी है, आर्ची भी है, लेकिन आरसी नहीं है। यहाँ पर आंसर जो आपका है यहाँ पर आपका हो जाएगा आपका बी नंबर, ये आपका तद्भव हो जाएगा। इसका जो तत्सम होता है वो आदर्शिका होता है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे दिया गया है, कह रहा है जिसका जन्म पहले हुआ हो वाक्यांश के लिए शब्द इनमें से क्या हो जाएगा। <clears throat> चलिए कह रहा है जिसका जन्म पहले हुआ हो, और जिसका जन्म पहले हुआ होता है उसे बोलते हैं अग्रज। ऑप्शन आपका हो जाएगा ए नंबर इसका राइट हो जाएगा, जो कि सभी का जवाब बिल्कुल से राइट आ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो दिया गया है, जीतने की इच्छा के लिए शब्द इनमें से क्या है। जीतने की इच्छा के लिए क्या होता है, जीतने की इच्छा। जब बात की जाए जीतने की दोस्तों तो यहाँ पर देखिए बत्तीस नंबर का ऑप्शन हो जाए आपका जिगीषा। क्या होता है, जिगीषा लगाइएगा, ना कि ऑप्शन ए लगाएंगे। जीतने की इच्छा होता है जिगीषा, और जीने की इच्छा अगर आपसे बोल देता जीने की इच्छा उसे बोल देते हैं जिजीविषा। ये दोनों ही पॉइंट आप नोट करिएगा, गलतियां बहुत लोगों से हो रही हैं यहाँ पर, इसलिए इस प्रकार के ऐसे टॉपिक आपको लाए गए हैं ताकि एग्जाम के समय ऐसे क्वेश्चन आप पढ़ सकें। अजान बाहु मतलब क्या होता है, जिनकी भुजाएं क्या होती है, घुटनों तक लंबी होती हैं। ऑप्शन देखिए सी हो जाएगा राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, जो पूजा के योग्य हो उसे क्या कहा जाता है, जो पूजा के योग्य हो, और जो पूजा के योग्य होता है दोस्तों पूजनी बोलते हैं, और ये पूजनी जो लिखा है बिल्कुल सही लिखा है, राइट आंसर आपका ये नंबर इसका बन जाएगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है, वह स्त्री जिसका पति परदेश से आने वाला हो। दोस्तों ये बताइएगा कि वह स्त्री जिसका पति परदेश से आने वाला होता है तो खुशी तो हुआ ही, यहाँ पर देखिए आगमस्य पति का मतलब आने वाला है तो आगमस्य पति का ऑप्शन बनेगा क्या, यहाँ पर डी नंबर। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है कि जिसका कोई शत्रु पैदा ही नहीं हुआ है, तो दोस्तों जब शत्रु ही न पैदा हुआ है तो उसे बोलते हैं आजात शत्रु, जो कि आपने हिस्ट्री में पढ़ा भी है। ऑप्शन आपका बनेगा बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, कृतघ्न का सही अर्थ इनमें से क्या है। कृतघ्न का सही अर्थ इनमें से क्या होता है, कृतघ्न मतलब यहाँ पर दोस्तों क्या हो जाएगा, जो किए गए उपकार को नहीं मानता है। दोस्तों यहाँ पर ना नहीं शब्द आपको लिखा है ना, तो नहीं शब्द लिखा है तो दोस्तों याद रखिए यहाँ भी क्या हो जाएगा, नहीं लगाना है कि जो किए गए उपकार को नहीं मानता है। अगर यहीं पर हो जाता कृतज्ञ, हाँ क्या हो जाता कृतज्ञ, तो हो जाता किए गए उपकार को मानने वाला। दोनों पॉइंट में गलती हो जाती है। अगर कृतज्ञ दिया है तो नहीं शब्द आपको देखना है, कृतज्ञ दिया है तो इसका मतलब जो किए गए उपकार को मानता है। क्लियर हुआ, आगे बढ़िएगा। कह रहा है गतानुगति शब्द का सही अर्थ क्या है। गतानुगति मतलब यह हुआ कि जो प्राचीन आदर्श के अनुसार चलने वाला व्यक्ति है। यहाँ पर आंसर आपका हो जाएगा जो प्राचीन आदर्श आपके दिए गए हैं उन्हीं के अनुसार चल रहा है तो होता है गतानुगति, मतलब सही चल रहा है। अगला है कि रंगमंच पर पर्दे के पीछे का स्थान क्या होता है।
देखिए, रंगमंच पर पर्दे के पीछे के जो स्थान होता है उसे बोलते हैं नेपथ्य। क्या बोलते हैं? नेपथ्य बोलते हैं। इसका जो ऑप्शन होगा वो आपका सी हो जाएगा, ठीक है ना। कलाकार मत लगाइएगा, नेपथ्य बोलते हैं। यहाँ पर दिया गया है किंकृत विमूढ़ का सही अर्थ क्या होता है? तो किंकृत विमूढ़ मतलब होता है जिसे अपने कर्तव्य का बोध ना हो या जिसे जानबूझ नहीं। पहला ही ऑप्शन हो जाएगा, जिसे अपने कर्तव्य का बोध नहीं होता है उसे किंकर्तव्य विमूढ़ कहा जाता है। ऑप्शन ए नंबर राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है सुसंगत शब्द का प्रयोग में कौन सा वाक्य सर्वाधिक उपयुक्त है? सुसंगत, सुसंगत मतलब दोस्तों आप क्या कह सकते हैं, यहाँ पर कहेंगे, कह रहा है सुसंगत शब्द प्रयोग में कौन सर्वाधिक उपयुक्त आपका दिया है? दुष्ट को सजा मिलनी चाहिए, सही है। अपराधी को सजा मिलनी चाहिए, अशिष्ट को सजा मिलनी चाहिए। इकतालीस नंबर में देखिए क्या ऑप्शन आपका आ रहा है इकतालीस नंबर में। चलिए, अपराधी को सजा मिलनी चाहिए। देखिए यहाँ पर जो आपका ऑप्शन है बी नंबर इसका राइट हो जाएगा, बी नंबर है राइट हो जाएगा, क्योंकि कानूनी प्रक्रिया के तहत सजा हमेशा अपराधी को ही दी जाती है। याद रखिएगा कि जो सजा दी जाती है हमेशा अपराधी को दी जाती है, दुष्ट को नहीं बोलेंगे। ये कानूनी प्रक्रिया में आपको यही बोल रहे हैं। अगला है श्याम जल से पौधे सींच रहा है, वाक्य का शुद्ध रूप क्या है? तो श्याम क्या कर रहा है भाई? श्याम पौधे सींच रहा है। अर्थात दोस्तों देखिए श्याम पौधे सींच रहा है, क्योंकि सींच रहा है तो इसका मतलब पानी से ही सींचेगा ना, तो ऑप्शन सी इसका राइट हो जाएगा। यहाँ पर ये आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है, क्या कह रहा है? निम्नलिखित विकल्पों में से शुद्ध वाक्य को चयनित कीजिएगा। यहाँ पर देखिए तैंतालीस नंबर में पढ़ाई पर ध्यान दीजिए, वरना वरना हम ऐसे शब्द बोलेंगे ना तो फिर आपको दिक्कत हो जाएगी। एग्जाम के समय अगर बातें करोगे तो फिर कुछ नहीं कर पाओगे, इसलिए पढ़ाई पर ध्यान दो, कमेंटबाजी मत करिए। देखिए यहाँ पर तैंतालीस नंबर आपसे दिया गया है, क्या कह रहा है? वह उदंडनीय है, नहीं, यहाँ पर वह उदंडनीय नहीं, यहाँ पर देखिए ऑप्शन डी वह दंड के योग्य है, ऑप्शन डी इसका राइट हो जाएगा। ये क्वेश्चन तो आपको हमेशा पढ़ा हुआ है, हमेशा मिलता है, ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, इन वाक्यों में से एक अशुद्ध वाक्य दिया है, उसका चयन करना है। यहाँ पर अशुद्ध वाक्य देखिए चौवालीस नंबर में, तो अशुद्ध कौन है? उसमें बचपन है क्या, ये सही है क्या? नहीं, उसमें बचपना है, ऑप्शन आपका ये नंबर गड़बड़ है। अगला जो दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य आपका अशुद्ध दिया गया है? पैंतालीस नंबर में देखिएगा, पैंतालीस नंबर में अशुद्ध आपसे पूछा गया है। देखिए कह रहा है कवि ने संपादक को एक कविता भेजी, सही है। अध्यापकों ने शिष्य से प्रश्न पूछा, यहाँ पर देखिए ऑप्शन बी नंबर क्या सही दिया गया है क्या, यहाँ पर सी नंबर क्या सही है क्या नहीं, यहाँ पर गड़बड़ है ऑप्शन बी नंबर। यहाँ पर अगले क्वेश्चन को आइए, क्वेश्चन दिया गया है, एक वाक्य आपका अशुद्ध दिया गया है छियालीस नंबर में। यहाँ पर देखिए आम सभा मतलब दिखाया उसका कहना था कि, है ना, बिल्कुल सही है, राम गाते गाते सवर तक गया, वह प्राय मेरे यहाँ आता था। देखिए आम सभा में प्रत्येक वर्गों के प्रतिनिधि उपस्थित थे। यहाँ पर देखिए ऑप्शन जो आपका दिया है डी नंबर है, ये गलत हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे दिया गया है, कह रहा है क्या, यहाँ पर आपसे दिया गया है कौन सा शुद्ध आपको छांटना है।
अजस्र क्या होता है? अजस्र क्या होता है? मतलब अजस्र को हम सही लिख देंगे तो आप लिखेंगे अजस्र ये वाला ऑप्शन। कौन सा ऑप्शन सी वाला आप लिखेंगे तब आपका आंसर राइट हो जाएगा। अगला दिया गया है सभी भारतीय गीता के महात्म्य। अब दोस्तों ये महात्म्य बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है, महात्म्य जो लिखा जाएगा किस प्रकार से लिख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर देखिए ये जो महात्म्य लिखा है महात्म, ये ऑप्शन आपका ये नंबर वाला ये आपका राइट हो जाएगा, इसको नोट कर लीजिएगा। अगर आगे बढ़िएगा यहाँ पर दिया गया है, कह रहा है शुद्ध शब्द इनमें से कौन सा है? ईर्ष्या। बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, हमेशा आपसे पूछा गया है। यहाँ पर ईर्ष्या जो लिखा जाएगा वो ऑप्शन ए की तरफ लिखा जाएगा। अगला दिया गया है वर्तनी के अनुसार शब्द का शुद्ध रूप इनमें से कौन सा है पचास नंबर में। तो देखिए यहाँ पर जो आपका पुरस्कार, पुरस्कार होता है, पुरस्कार ये होता है बी नंबर, ठीक है ना। अगले क्वेश्चन पर आइए जो कि पर्यायवाची आपसे पूछना है। कह रहा है प्रश्नों के विकल्पों में से भिन्न अर्थ रखने वाला आपको विकल्प बताना है इक्यावन नंबर में। देखिए यहाँ पर हिरण का अर्थ होता है कंचन, हेम होता है, सोना होता है, लेकिन जन्नत नहीं होता है। ऑप्शन सी हो जाएगा जन्नत। जन्नत मतलब होता है स्वर्ग का पर्यायवाची। अगला क्वेश्चन दिया गया है अमृत, और अमृत का अर्थ क्या क्या हो सकता है? देखिए अमृत का अर्थ हो सकता है सोम, अमृत का होता है पीयूष, अमृत का होता है सुधा। गरल नहीं होता है क्योंकि गरल होता है किसका? विष का होता है, विष। अगला क्वेश्चन दिया गया है इंद्र, और इंद्र के पर्यायवाची में दोस्तों देखिए शक्र होता है, पुरंदर होता है, देवेश होता है, लेकिन पंडित नहीं होता है, है ना। यहाँ पर पंडित नहीं होता है। अगला क्वेश्चन बताइएगा असुर, और असुर के पर्यायवाची में क्या होता है? दैत्य होता है, दानव होता है, निश्चर होता है, कौतुक नहीं होता है। कौतुक नहीं होता है दोस्तों, कौतुक होता है आश्चर्य का। अगला क्वेश्चन दिया गया है तनया, और तनया मतलब दोस्तों आप कह सकते हैं तनया मतलब आत्मजा होता है, दुहिता होता है, तनुजा होता है, लेकिन तनु नहीं होता है। तनु मतलब होता है शरीर का जो पर्यायवाची होता है, तनु मतलब शरीर का पर्यायवाची होगा। अगला है विटप। विटप के पर्यायवाची अगर बात करते हैं, देखो तरु होता है, वृक्ष होता है, पादप होता है, लेकिन अटवी नहीं होता है। अटवी होता है क्या दोस्तों, यहाँ पर बताइएगा। यहाँ पर देखिए अटवी, अटवी जंगल का होता है, जंगल का। अगला क्वेश्चन दिया गया है विद्युत, और विद्युत के पर्यायवाची में दोस्तों देखिए बिजली होता है, तड़ित होता है, दामनी होता है, विभावरी नहीं होता है। विभावरी दोस्तों क्या होता है? रात्रि का होता है, रात्रि का होता है। अगला क्वेश्चन दिया है केसरी, और केसरी के दोस्तों अगर बात करते हैं देखो शार्दुल होता है, मृगेंद्र होता है, यहाँ पर सिंह होता है, लेकिन कुबेर नहीं होता है दोस्तों, यहाँ पर कुबेर नहीं होगा, है ना। कुबेर होता है धनेश का पर्यायवाची, धनेश का, ठीक है। आगे बताइएगा अचला, और अचला दोस्तों यहाँ पर देखो धरित्री होता है, अवनी होता है, पृथ्वी होता है, लेकिन स्त्री नहीं होता है। अगला दिया गया है क्या विधाता, और विधाता की अगर बात करते हैं दोस्तों तो विरंच होता है, चतुरानन होता है, विधि होता है, लेकिन विघ्न नहीं होता है दोस्तों, याद रखिएगा। इसका जो ऑप्शन आपका है ए नंबर हो जाएगा। तो कुल मिला के आपके दोस्तों हमने साठ क्वेश्चन सॉल्व किया मात्र यहाँ पर उन्नीस मिनट। धन्यवाद सभी को, जय हिंद, वंदे मातरम।